आज हम बना रहे हैं सूरन मसाला सूरन जिसे जीमिकन भी कहा जाता है जिसे ओल भी कहा जाता है और उसकी सामगरी पहले देख लेते हैं कि कैसे बना जाएगा पहले मसाले देखते हैं यह साबूत मसाले हैं जिसमें हमने थोड़ी सी तालचीनी ली है थोड़ी सांफ लिया है दो इलाइची ली है छोटी और थोड़ से काली मिर्च और लॉंग दो लॉंग लिया हमने इसके अलावा हमारे पास ये तेज पत्ता है मंगरेल मेथी और ये थोड़ा से एक चुटके हमने गरिब हींग ले लिया है और ये अजवाइन है तो ये सारा कुछ हम शुरुवात में डालेंगे इसके अलावा हमारे पास ये कुछ मसाले हैं जो पिसेव मसाले हैं इनमें हमारे पास ये हल्दी है ये धनिया है हमारे पास सबजी मसाला है और यह गरब मसाला है हमारे पास यह सारे मसाले हमारे पास तैयार है यानि तैयार हमारे पूरी हो चुकी है और यह हमारे पास प्याज भी कटा हुआ है पहले से यह हमने करीब तीन मीडियें प्याज बड़ा लंबा लंबा काट लिया है ते Mittel हमारी पूरी हो गई हैं एक चीज़ा में बताना भूल गया था यह लासन अद्रग पेस्ट भी है इसले समय जाएगा त्में कुकर पूरी तर से गरम हो चुका है अब इसमें दालेंगे हाला कि यह वृ आंदजे से डाल रहा हैं लेकिन करिफ-екст ए P1 यश् हमने गरम तेल किया उसके बाद उसमें सारे साबूत मसाले डाल दिया है उसके बाद हम इसमें प्यास डाल रहे है इसमें प्यास को आपको बहुत अच्छे तरीके से भूनना है इसकी भूनाई बहुत अच्छी होने से जितनी अच्छी भूनाई होगी उतना अच्छी अपी यह सब्जी बनेगी इसलिए भुनाई पर जादा ध्यान देना है भुनाई अच्पे तोने तरी है कम कम 10 मिट तक हम इसकी भुनाई करेंगे आपको ऐसे ही प्यास को भुनते रहना है बीच भीच में इसको धक भी देना है धकना है फिर फोड़ देर छोड़ना आया फिर इसको भूनना है तो यह प्यास कि भुनाई देखे हो गई है अब इसमें यह अपना जो सुग्रान हमने काट के रखा हुआ पहले से पीसेज में यह इसमें जाएगा इसको इसमें डालने के साथ ही आपको अच्छे से मिक्स कर देना है और वैसे ही धीरे धीरे बीच-बीच में बूनते रहना है और ढखते रहना है ऐसे आपको बीच-बीच में इसको मिक्स करते रहना चलाते रहना है इस समय गैस का आच आप दे सकते हैं यह छोट के में मीडियम आच में रखा हुआ है तो सूरंग के साथ करीब हमने पांच मिर्ट तक इसकी बुनाई की है अब इसके बाद हमें अब जो मसाले हैं वो डालने हैं जो पाउडर आले मसाले हैं पाउडर आले मसाले इसमें जाएंगे और साथ में जाएगा थोड़ा सा जिंजर गालिक पेस्ट सारे मसाले आपको डाल देने हैं इसमें हल्दी, धनिया, जीरा, सबजी मसाला और गरम मसाला और साथ में ये जिंजर गाड़िक पेस्ट करीब एक टेबले स्पून अब इनको इसमें मिक्स करना है लेकिन उससे पहले मसाला डालने के साथ ही इसमें नमक, स्वादनसार नमक डाल दीजिए और इनको फिर से वैसे ही मिक्स करना है और थोड़ देर फिर से हम इसको भुनाई करेंगे इसकी ताकि मसाले अच्छी तरह से इसमें भुन जाए, मसालों में जो ऑयल होता है वो थोड़ा बहुत इसमें से निकल जाए और सब्जी में पूरीता से अच्छी तरह से भिन जाए ताकि उनका टेस्ट अच्छे से पूरे सूरंगी सब्जी में भिन जाएगा पांच मिट के बाद आप देखिए कितनी शांदार लुकाला आइस्पून दस मिट तक भूना गया है धक कर और उसके बाद फिर खोल कर फिर से फिर से दुबार समने भूना अब इसमें पानी डालेंगे अच्छे से पानी डालने बाद इसके लिक्स करेंगे अगर आप सूरंग के साथ आलू चाहते हैं तो इस स्टेज पर आप आलू भी डाल सकते हैं तो इसमें अब पानी डाल दिया गया है अब इसको हम लोग ढखेंगे और इसको सीटी लएगे एक तेज आज पर हम एक सीटी लगाएंगे और दूसरी सीटी हम कम आज पर लगाएंगे जिसके बाद हमारा ये सूरंग की सबजी हमारी ये तयार हो जाएगी तो देखिए कुकर को हमने ठंडा होने दिया था उसके बाद से हमने इसको खोला है देखिए क्या शांदार सबजी एक बनकर तयार है लेकिन अभी एक प्रोसेस और वाकिए इसका एक छोटा सम तड़का लगाएंगे इसको और भी ये स्वाधिस्ट हो जाए इसमें अब थोड़ी सी ये आमचुर पाउडर पड़ रहा है ये थोड़ी खटाई की इसमें जरूरत है क्योंकि सूरन है और ये गले में लगता है अगर आप इसमें थोड़ी स्खटाई डाल देंगे तो ये गले में लगेगा नहीं उसकी वैसे दूसरी तरफ देखिए तड़के के लिए हम त्यार है तो ये टेल गरम कर लिया आया उसमें हम मेच और ये कड़ी पत्ता डाल दिया और बहुत जरा सा इसमें देगी मेरच डालेंगे और इसको मिक्स कर लेंगे और इसी में हम अपना जो ये सबजी है इसको हम इसमें यह पूरी सब्जी जड़ है, इस कड़ाई में पलट दी जाएगे सूरन की यह सब्जी अब जाकर बनकर तयार हो चुकी है लेकिन हम इसको थोड़ देर रेस्ट करने देंगे ढख कर रख देंगे और थोड़ देर रेस्ट करने देंगे झाले की यह सब्कार करें देंगे स्थिर्वार्स करना देंगे जुबस्वार्स